जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं paryavaran से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, ठीक है। तो फटाफट से सभी लोगों को उत्तर बताना है और चार विकल्प आपके सामने मौजूद रहेंगे। यहाँ पर जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। जो भी साथी अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, फिर उसमें सर्च कर लेना है आईएएस स्टडी ट्रिक और ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। सभी लोगों को लेकिन जुड़ना है और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करना है। स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तकों के, के आधार पर ये टेस्ट आपको रोज करवाया जाता है और इसी का आप अगर आप विस्तृत पढ़ना चाहते हैं तो विस्तृत अध्ययन आपको जस्ट बाद इसके आठ बजे आपको एक वीडियो मिलेगा, पूरा का पूरा विस्तृत अध्ययन इसमें करवाया जाएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करेंगे आज का ये वीडियो। सबसे पहला जो आपका प्रश्न है आज का कि सजीवों को पांच जगतों में विभाजित किसने किया? किसने किया है सजीवों को पांच जगतों में विभाजित किसने किया है? रॉबर्ट हुक ने, कैरोलस ने, चार्ल्स डार्विन ने या फिर एच आर व्हिटेकर ने? जल्दी से हमें बताना है, सभी लोग बताएंगे कि सजीवों को पांच जगतों में किसने विभाजित किया है। तब आपका बिल्कुल जो सही आंसर होगा दोस्तों कि सजीवों को पांच जगतों में विभाजित करने वाले जो हैं वो हैं आर एच व्हिटेकर, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका सी है वो यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, सी नंबर का, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जीवाणुओं का अध्ययन किस जगत में किया जाता है? पादप जगत में, प्रोटेस्टिया जगत में, मोनेरा जगत में या फिर जंतु जगत में? जीवाणुओं का अध्ययन किस जगत में किया जाता है? चार विकल्प हैं, चार में से आपको एक उत्तर बताना है। किस जगत में किया जाता है जीवाणुओं का अध्ययन? आपने पढ़ा होगा कि जो तो कुछ लोग बी बता रहे हैं और कुछ लोग सी बता रहे हैं, और जीवाणुओं का जो अध्ययन किया जाता है वो किया जाता है दोस्तों मोनेरा। आपने यहां पर पढ़ा है कि आर एच व्हिटेकर ने जगतों को जो है सजीवों को पांच जगतों में विभाजित किया है और ये पांच जगतों में से एक है मोनेरा जगत, और मोनेरा जगत में जो जीवाणु का अध्ययन किया जाता है वो बी नंबर यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर जिन्होंने भी बताया उनका आंसर बिल्कुल सही है। जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है? हमें यहां पर जीवाणु विज्ञान के जनक बताना है। सभी लोग बताएंगे एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक या फिर डीजे इवानोस्की, रॉबर्ट ब्राउन या इनमें से कोई नहीं। जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है?
तब आपका प्रश्न क्रमांक तीन है और तीन का जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक जो है, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो आपका बिल्कुल यहां पर सही होगा। ठीक है, ये जो है जीवाणु विज्ञान के जनक माने जाते हैं कौन? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। ठीक है, तो एक नंबर यहां पर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्न में से किस कारण, किसके कारण दही जमता है? दही जमता है तो किसके कारण जमता है? जीवाणु के कारण, कवक के कारण, प्रोटिस्टा के कारण या फिर विषाणु के कारण। किसके कारण दही जमता है? सभी लोग बताएंगे। तब आपका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक है अपना चार और चार का जो उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? जीवाणु के कारण। जीवाणु के कारण यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो सही हो जाएगा। दही का जमना जो होता है वो जीवाणु के कारण होता है और ये नंबर आपका बिल्कुल सही है। निम्न में से, निम्नलिखित जीवों में से कौन मुख्य रूप से गर्म एवं आर्द्र स्थान, आर्द्र स्थान पर पाए जाते हैं? गर्म एवं आर्द्र स्थान पर पाए जाते हैं तो कौन पाए जाते हैं? ये रहे आपके चार विकल्प, जीवाणु, कवक, प्रोटिस्टा या फिर विषाणु। गर्म एवं आर्द्र स्थान पर पाए जाने वाले जो हैं वो कौन हैं? तब प्रश्न क्रमांक जो चार है और चार का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा कवक। कवक यानी कि जो विकल्प नंबर आपका वी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पांच का वी, कवक जो होते हैं वो गर्म एवं आर्द्र स्थान पर पाए जाते हैं और बी नंबर आपका बिल्कुल यहां पर सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, बेकरी उद्योग में प्रयोग किए जाने वाला कवक कौन सा है? आपको बताना है। बेकरी उद्योग, बेकरी उद्योग में प्रयोग किए जाने वाला कवक कौन सा है? पेनिसिलिन, मशरूम, खमीर या फिर ईस्ट या फिर ये सभी। तो कौन सा है? बेकरी उद्योग में प्रयोग किए जाने वाला जो कवक है वो कौन सा माना जाता है? तब आपका बिल्कुल सही जो आंसर आया है वो क्या आया है? खमीर, यानी कि जो ईस्ट है, ईस्ट सी नंबर, ये बेकरी उद्योग में प्रयोग किए जाने वाला कवक है और सी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। यहां पर आपका अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लाइकेन जिसे कि सेक भी कहा जाता है, सहजीविता का उदाहरण है। इसमें दो जीव एक साथ रहते हैं एवं एक दूसरे को जो है क्या करते हैं, लाभ पहुंचाते हैं। ये दोनों जीव हैं, कौन हैं? सभी लोगों को पता होना चाहिए कौन है ये दोनों जीव। जीवाणु और कवक, शैवाल और कवक, कवक और अमीबा या फिर अमीबा और विषाणु। ये चार विकल्प हैं। सबसे पहले इनको पढ़ लो, जीवाणु और कवक, कवक और अमीबा, है ना। फिर इनको देखो, शैवाल और कवक, अमीबा और विषाणु। सभी लोगों को बताना है।
आपका राइट आंसर क्या होगा कि जो लाइकेन है, सैक है, है ना, और इसमें सहजीविता का ये उदाहरण माना जाता है। सहजीविता यानी कि आप देखते होंगे दोस्तों कि एक अगर भैंस है, भैंस, और भैंस के ऊपर बगुला बैठता है, बगुला, ठीक है, तो बगुला क्या खाता है, किल्ली खाता है, तो इसको इससे भोजन मिल जाता है, जबको जबकि भैंस को इससे क्या होती है, सुरक्षा हो जाती है, भैंस की स्वच्छता हो जाती है। तो ये जो क्या है, सहजीवी कहलाते हैं कि परस्पर एक दूसरे के इससे क्या हो रहा है, लाभ पहुंच रहा है। तब आपका उत्तर जो होगा इसका उदाहरण शैवाल और कवक, यानी कि जो बी नंबर है वो यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ये परस्पर सहजीवी होते हैं और एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक सूचक हैं? अगर आपने लाइकेन के बारे में पढ़ा है कि लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक सूचक हैं, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण या फिर ध्वनि प्रदूषण या सभी के, तो चार विकल्प में से सही चयन करेंगे। लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक सूचक माने जाते हैं? तब आपका बिल्कुल जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण यानी कि जो विकल्प नंबर आपका सी है वो यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर आपका बिल्कुल सही। लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक सूचक हैं? तो वो है वायु प्रदूषण के, यानी कि जो आपका सी नंबर है प्रश्न क्रमांक आठ का वो सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पादप जगत के जनक कौन है? पादप जगत यानी कि वनस्पति जनक हमें बताना है। वनस्पति जनक, वनस्पति जगत के जनक कौन माने जाते हैं? अरस्तु, चार्ल्स डार्विन या फिर थियोफ्रेस्टस या लेमार्क, कौन माने जाते हैं? और दोस्तों इसका अगर आप विस्तृत अध्ययन करने, करना चाहते हैं, विस्तृत इसी जस्ट जो पैराग्राफ है इसका विस्तृत अध्ययन करना चाहते हैं तो आठ बजे आपका विस्तृत अध्ययन का एक वीडियो आएगा पर्यावरण का, वो विस्तृत अध्ययन करो और उसके बाद अभ्यास भी उसमें करवाया गया है तो उसको जरूर पढ़ लेना। फिक्स आठ बजे आप तक पहुंचाया जाएगा। और पादप जगत के जनक जो माने जाते हैं वो थियोफ्रेस्टस, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका वी है वो यहां पर सही होगा। थियोफ्रेस्टस माने जाते हैं वनस्पति जनक या फिर वनस्पति जगत के या पादप जनक जगत के, सॉरी जगत के, ठीक है। तो बी नंबर आपका सही होगा। निम्न में से कौन एक वृक्ष नहीं है? वृक्ष नहीं है तो कौन नहीं है? पीपल, कीकर या फिर सुंदरी और केला। दोस्तों आपको पता होगा कि जो वृक्ष हैं, वृक्ष जो होते हैं या फिर जो पादप जगत होता है, इसको तीन भागों में बांटा गया। एक तो शाक, दूसरा झाड़ी और तीसरा वृक्ष, ये होते हैं। लेकिन इसमें वृक्ष नहीं माना जाता तो कौन नहीं माना जाता? तब आपको पता होगा कि केला, केला यानी कि जो विकल्प नंबर आपका डी है वो यहां पर सही होगा। केला जो होता है वो शाक के अंतर्गत आता है, ये वृक्ष के अंतर्गत नहीं आता, ना ही झाड़ियों के अंतर्गत आता, ये शाक के अंतर्गत आता है। और डी नंबर आपका यहां पर सही हो जाएगा, क्योंकि इसका जो तना होता है वो कैसा होता है, हरा होता है और कोमल होता है, इसलिए ये शाक के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सी जड़ें खाई जाती हैं? जड़ें खाई जाती हैं तो कौन सी खाई जाती है, यहां पर देख लो, गाजर, शकरकंद, मूली या फिर सभी। तो सबसे पहले तो एक चीज याद रखनी है कि गाजर, मूली, शकरकंद ये सभी क्या हैं, जड़ें हैं, और ये कौन सी जड़ें हैं जो खाई जाती हैं, ये आपसे पूछा गया है। तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा, तो उत्तर हो जाएगा क्या, डी, कि मूली भी खाई जाती है, गाजर भी खाई जाती है, शकरकंद भी खाया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, अमरबेल उदाहरण है तो किसका है, रेशेदार जड़ का, अवस्तंभ जड़ का, या फिर परजीवी जड़ का, या स्तंभ जड़ का। तो सभी लोग बताएंगे कि जो अमरबेल है ये किस प्रकार का माना जाता है, रेशेदार, अवस्तंभ, परजीवी या स्तंभ जड़। तब आपने देखा होगा कि जो अमरबेल होती है, अमरबेल ये दूसरे पेड़ पौधों पर जो है लिपटकर ये चढ़ जाती है, तब इसे क्या कहेंगे हम, परजीवी। परजीवी जड़, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका वी है वो यहां पर सही हो जाएगा। ठीक है, we number. अगला क्वेश्चन देखो, आलू, प्याज, अदरक आदि में खाए जाने वाला जो भाग है वो कौन सा है? आलू, प्याज, अदरक में खाए जाने वाला भाग कौन सा है? जड़ है, पत्तियां हैं, तना है या फिर फूल है? तो यहां पर आपको एक चीज याद रखनी है कि आलू में तना होता है, प्याज में तना होता है, अदरक में भी तना होता है, और खाए जाने वाला जो भाग इनका होता है वो तना होता है, यानी कि बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर। ठीक है, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, बाष्पोत्सर्जन क्या होता है? बाष्पोत्सर्जन आपको बताना है, पत्तियों के द्वारा जल का बाष्प के रूप में निकलना, जड़ के द्वारा जल का अवशोषण करना, जाइलम द्वारा जल का संवहन करना, या फिर फ्लोएम द्वारा भोजन का संवहन करना। तो बाष्पोत्सर्जन क्या होता है?
तब आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आपने पढ़ा होगा कि जो पेड़ पौधे होते हैं इनकी जो पत्तियां होती हैं, इनकी पत्तियों के रंध्रों रंध्रों द्वारा जो है क्या होता है, बाष्पोत्सर्जन होता है। जल बाष्प के रूप में निकलता है, जिसे क्या कहा जाता है, बाष्पोत्सर्जन कहा जाता है। और पत्तियों के द्वारा ही गैसों का आदान प्रदान होता है, है ना, ये चीज भी आपने पढ़ा है। तो पत्तियों के द्वारा जल का बाष्प के रूप में निकलना ये क्या कहलाता है, बाष्पोत्सर्जन कहलाता है। यानी कि जो आपका एक नंबर है वो बिल्कुल सही होगा। प्रकाश संश्लेषण सबसे कम किस रंग में होता है, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां पर सबसे कम पूछा गया है। अगर ज्यादा पूछा जाता तो क्या पूछा जाता, ज्यादा में पूछा जाता कि ज्यादा है तो लाल और कम है तो कौन सा होगा, कम है तो बैगनी, है ना, डी नंबर। कम जो होता है वो बैगनी रंग में होता है और ज्यादा जो होता है वो किसमें होता है, लाल रंग में होता है। लाल यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो यहां पर सही होगा, ठीक है। लाल में ज्यादा होता है और बैगनी में कम होता है, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया। निम्न में से कौन सा अलग समूह से संबंधित है, पीपल, केला, नीम या फिर गुलाब? कौन सा अलग समूह से संबंधित है, सभी लोग बताएंगे। तब आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा, विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर जो सी है वो यहां पर आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। केला, केला जो है ये शाक पेड़ पौधों के अंतर्गत आता है, शाक के अंतर्गत आता है, जो पादप जगत को विभाजित किया गया है ये शाक के अंतर्गत आता है, इसलिए जो अलग हो जाएगा, ठीक है। सी नंबर आपका यहां पर बिल्कुल सही होगा, सी नंबर याद रख लेना, ठीक है। वैसे अगर बात करें तो यहां पर गुलाब भी नहीं देना था ये विकल्प में, क्योंकि ये झाड़ीदार वृक्षों में आ जाता है, ठीक है। तो यहां पर पीपल और नीम जो है ये वृक्षों में आते हैं, मोटे तने वाले, ये शाक के अंतर्गत आते हैं, ये झाड़ियों के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये क्वेश्चन भी यहां पर दोनों जो हैं ये मिस हैं, ठीक है। तो यहां पर डाउट ना करें, क्लियर आपको देख लेना है। इसके बाद का जो आपका वीडियो होगा वो देख लेना, विस्तृत अध्ययन कर लेना कि शाक के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, है ना, और झाड़ियों के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, वृक्षों के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, ठीक है। कौन सा कथन सत्य है, सत्य है बताना है हमें। जिन पौधों, ठीक है, जिन पौधों में मूसला जड़ होती है उनकी पत्तियों में जालिका सिरा विन्यास पाया जाता है। ये हमें सत्य कथन बताना है। आपने पढ़ा होगा दोस्तों जालिका सिरा विन्यास और समानांतर सिरा विन्यास, ठीक है। तो जिन पौधों में मूसला जड़ होती है उनकी पत्तियों में समानांतर सिरा विन्यास पाया जाता है, या फिर जिन पौधों में झकड़ा जड़ होती है उनकी पत्तियों में जालिका सिरा विन्यास पाया जाता है, या फिर उपरोक्त सभी। यहां पर आपको हम बता दें दोस्तों कि जड़ जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो होती है मूसला जड़ और दूसरी होती है झकड़ा जड़, ठीक है। और जो पत्तियां होती हैं वो भी दो प्रकार की होती हैं, एक तो जालिका सिराविन्यास वाली पत्तियां होती हैं और एक होती हैं समानांतर सिरा विन्यास वाली पत्तियां, ठीक है। तो यहां पर आपको एक चीज याद रखनी है कि जालिका सिराविन्यास वाली जो पत्तियां होती हैं वो जिन भी वृक्षों की जालिका सिराविन्यास वाली पत्तियां होंगी उन वृक्षों की जो जड़ें होंगी वो मूसला जड़ें होंगी, और जिन वृक्षों की समानांतर सिरा विन्यास वाली पत्तियां होंगी उन वृक्षों की जो जड़ें होंगी वो झकड़ा जड़ें होंगी। ये चीज याद रखना है। तो यहां पर आपका जो उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कि जिन पौधों में मूसला जड़ होती है उनकी पत्तियों में जालिका सिराविन्यास पाया जाता है, यानी कि जो ए नंबर है वो आपका यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ए नंबर, ए नंबर आपका सही होगा यहां पर। अगला क्वेश्चन हम यहां पर देखेंगे अठारहवां, नागफनी में प्रकाश संश्लेषण होता है। अब यहां आपको याद रख लेना है कि इसे क्या कहा जाता है, कैक्टस कहा जाता है, कैक्टस। तो नागफनी में प्रकाश संश्लेषण होता है तने में, पत्तियों में, दोनों में या फिर कांटों में। अब दोस्तों ये चीज अगर किसी को समझ में ना आ रही हो इन क्वेश्चनों को, तो इसके जस्ट बाद आठ बजे आपका एक विस्तृत अध्ययन वाला वीडियो आएगा, वो सभी लोगों को देखना है। एक एक चीज आपको समझ में आएगी कि पौधे प्रजनन कैसे करते हैं, जड़ें कितने प्रकार की होती हैं, पादपों को कितने भागों में बांटा गया है, कौन कौन से पादप शाक के अंतर्गत आते हैं, कौन से झाड़ियों के अंतर्गत आते हैं, वो सारी चीज मैंने बहुत अच्छे से समझाई है, तो वो आप देख लेना। तो नागफनी में जो प्रकाश संश्लेषण होता है ये पत्तियों में नहीं होता दोस्तों, ये होता है तने में, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो यहां पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नागफनी कैक्टस में प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो तने में होता है। अब यहां पर आपको नागफनी ना देके मात्र कैक्टस दिया होता तब भी आपको याद रख लेना है, ये जो हो जाएगा, ठीक है, ए नंबर, ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। पौधे का प्रजनन अंग कौन सा है? पौधे का प्रजनन अंग बताना है, जड़ है, तना है, पत्तियां है या फिर फूल है। तो जल्दी से बताएंगे, चार विकल्प हैं। पौधे का प्रजनन अंग हमें बताना है, तब आपका राइट आंसर क्या होगा?
तो आप सभी को पता है कि पौधे में जो प्रजनन अंग होता है वो कौन सा होता है? फूल होता है। लेकिन कैसे होता है ये चीज आपको पता नहीं है और ये चीज आपको समझनी है तो रात्रि आठ बजे वाला वीडियो कोई भी मिस नहीं करेगा। आठ बजे आपका वीडियो आएगा, ठीक है, वो आपको देखना है कि फूल है तो कैसे है, प्रजनन कैसे होता है इसमें, ठीक है। परागकण और जो स्त्री केसर होता है, ठीक है, स्त्री केसर इसमें मादा कौन सा होता है, नर कौन सा होता है, ये सारी की सारी चीजें अगर आपको समझनी है तो आठ वाला जो वीडियो है वो जरूर देखना। फूल आपका डी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। कली की रक्षा कौन करता है हमें बताना है, माली करता है या फिर बच्चे दलपुंज करता है या फिर बाह्य दल करता है। प्रश्न क्रमांक 20 का उत्तर बताना है और 20 का उत्तर आपका क्या हो जाएगा? 20 हो जाएगा दोस्तों बाह्य दल, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका सी है वो सही होगा। कली की रक्षा कौन करता है तो बाह्य दल करता है और सी नंबर जिन्होंने भी बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। ये जो विस्तृत वीडियो आ रहे हैं दोस्तों, अगर विस्तृत वीडियो आपने पढ़ लिए, इसके पहले दो विस्तृत वीडियो मैंने डाले हैं आज सुबह, अगर विस्तृत वीडियो आपने देख लिए तो आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसलिए विस्तृत वीडियो सभी लोगों के लिए देखना है। उसके बाद आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको पौधों के बारे में, पेड़ों के बारे में, जंतुओं के बारे में, सभी के बारे में बहुत चीजें याद हो जाएंगी। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पादपों के द्वारा वातावरण से कौन सी गैस अवशोषित की जाती है? अवशोषित की जाती है तो कौन सी गैस की जाती है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर जलवाष्प। तो अवशोषित जो की जाती है प्रकाश संश्लेषण में वो कौन सी की जाती है? Carbon dioxide. कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि जो आपका सी नंबर है वो यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। बहुत बढ़िया आंसर। कांटेनुमा पत्तियों को दर्शाकर एक शिक्षक किस प्रकार के पौधों के बारे में पढ़ रहा है? किस प्रकार के पौधों के बारे में पढ़ रहा है? स्थलीय पौधे, उभयधर्मी पौधे, जलीय पौधे या फिर मरुस्थलीय पौधे। तो आपको बताना है। तब आपका बिल्कुल सही जो आंसर हो जाएगा दोस्तों कि कांटेनुमा पत्तियों को दर्शाकर एक शिक्षक किस प्रकार के पौधे के बारे में पढ़ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका डी, यानी कि मरुस्थलीय पौधों के बारे में, ठीक है। आपने पढ़ा होगा कि जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं वो झाड़ी है ना, कांटेनुमा जो होते हैं वो डी नंबर बिल्कुल सही होगा, डी नंबर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पौधों में से कौन सा एक वृक्ष का उदाहरण है? वृक्ष का उदाहरण बताना है, बरगद, मेहंदी है ना, गुलाब या तुलसी। दोस्तों आपने बहुत पढ़ा है कि पौधे और वृक्ष और झाड़ियां और शाक, इस प्रकार से तीन भागों में इन्हें विभाजित किया गया है। तो आपको बताना है कौन सा एक वृक्ष का उदाहरण है।
तो वृक्ष का उदाहरण हो जाएगा बरगद। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो आपने बरगद का इस प्रकार से पेड़ देखा होगा, बहुत बड़ा पेड़ होता है और इसमें इस प्रकार की कुछ शाखाएं निकल आती हैं और वो धरती से लग जाती हैं, तब इन शाखाओं को जो कहा जाता है वो स्तंभ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्तंभ। तो ये स्तंभ जड़ें कहलाती हैं, ये चीज भी आपको याद रखनी है, है ना। कीट भक्षी पादप जिस मृदा पर उगते हैं उसमें कौन सा तत्व नहीं होता? कीट भक्षी पादप भी आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। ये कीट भक्षी जो पादप होते हैं ये याद रख लेना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कीट भक्षी जो पादप होते हैं भारत में कहां पाए जाते हैं, तब आपका उत्तर होगा मेघालय। कहां पाए जाते हैं? मेघालय में पाए जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया में भी पाए जाते हैं। तो भारत की बात करें तो मेघालय में पाए जाते हैं। ये जो होते हैं कीट भक्षी पादप जिस मृदा पर उगते हैं उसमें कौन सा तत्व नहीं होता? तो कौन सा तत्व नहीं होता? वो नहीं होता नाइट्रोजन। और ये नाइट्रोजन की कमी की पूर्ति के लिए जो है कीटों को क्या करते हैं, खाते हैं। तो ये चीज याद रख लेना, ये नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए करते हैं, तो इन्हें कीट भक्षी पादप भी कहा जाता है। ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? अब दोस्तों यहां पर भी आपको समझना है, ठीक है, ये होते हैं, एक तो होता है एक बीज पत्री पौधा होता है और एक होता है द्विबीजपत्री पौधा। तो यहां पर पौधों के आपके वर्गीकरण जो किया गया है एक बीज पत्री और द्विबीजपत्री में, ये चीज आपको समझनी है। तो द्विबीजपत्री जो पौधा है वो कौन सा है? तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कि जो सरसों है, सरसों यानी कि जो विकल्प नंबर आपका डी है वो यहां पर सही हो जाएगा। ठीक है, डी नंबर जिन्होंने भी बताया उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख लो, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जल का अधिग्रहण आपको बताना है, है ना, जाइलम के द्वारा, फिलोयम के द्वारा, कैम्बियम या फिर पेलीसेंड के द्वारा। सभी लोग बताएंगे कि पौधों में जल का जो अधिग्रहण होता है वो किसके द्वारा होता है। प्रश्न क्रमांक छह का आंसर बताना है। मैंने आपसे कई बार बोल चुका हूं कि अगर आपको जानना है अच्छे से कि पादप क्या है, कवक क्या है, जीवाणु क्या है, विषाणु क्या है, जाइलम क्या है, फ्लोएम क्या है, ये चीज अगर सारी चीजें आपको जाननी है तो एक भी व्यक्ति आठ बजे वाला वीडियो मिस नहीं करेगा, वो पूरा वीडियो देखेंगे तो पूरा का पूरा समझा में आ जाएगा, एक भी क्वेश्चन आपका बाकी नहीं रहेगा। और पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है, तब आपका उत्तर जो हो जाएगा दोस्तों जाइलम के द्वारा होता है, यानी कि जो प्रश्न क्रमांक छह का उत्तर होगा वो ए हो जाएगा। ए नंबर आपका सही है। निम्न में से कौन सा अलग समूह से संबंधित है? तो अलग समूह से संबंधित बताना है आम, नारियल, इमली या फिर नीम। ये चार विकल्प हैं, सभी लोग उत्तर बताएंगे कौन सा अलग समूह से संबंधित है। प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर।
तब आपका इसमें बिल्कुल सही जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो कौन हो जाएगा कि ये जो हैं ये फलदार वृक्ष हैं, आम, नारियल, इमली और जो नीम है ये अलग हो जाएगा आपका डी नंबर यहां पर अलग हो जाएगा, ठीक है। डी जिन्होंने भी बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। डी नीम यहां पर अलग हो जाएगा। विज्ञान के एक शिक्षक को मैंग्रोव पादपों की तलाश हेतु विद्यार्थी को किस क्षेत्र में खोज के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? चार विकल्प हैं, चार में से एक उत्तर बताना। विज्ञान के एक शिक्षक को मैंग्रोव पादपों की तलाश हेतु विद्यार्थी को किस क्षेत्र में खोज के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? किस क्षेत्र में करना चाहिए? मरोद्भिद क्षेत्र में, लवणोद्भिद क्षेत्र में, गर्म व आर्द्र क्षेत्र में या फिर शीत क्षेत्र में? तो आपको बताना है दोस्तों। इस प्रकार से जो पादपों का वर्गीकरण किया गया है, एक मरोद्भिद, एक जलोद्भिद, एक लवणोद्भिद, इस प्रकार से चार भागों में विभाजित किया गया है। ये चीज भी आपको उस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो यहां पर विज्ञान के एक शिक्षक को मैंग्रोव पादपों की तलाश हेतु विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो आठ का उत्तर क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक आठ का हो जाएगा बी। बी यानी कि लवणोद्भिद दल दल में, यानी कि बी नंबर यहां पर सही हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाएगा निम्न में से बताइए कौन सा लवणोद्भिद जो है पादप है, तब आपका उत्तर होगा जो मैंग्रोव वन आपने सुने होंगे, सुंदरी वन जो सुंदर वन सुने होंगे, ये उदाहरण होते हैं लवणोद्भिद, है ना, पौधों के पादपों के। तो बी नंबर यहां पर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो दोस्तों, अगला है प्रक्रिया जिसके द्वारा प्रजनन करते हैं कहलाती है, क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण, संघनन, वाष्पीकरण या फिर परागण, क्या कहलाती है? पौधे जो प्रजनन करते हैं वो प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं वो कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? प्रकाश संश्लेषण, वाष्पीकरण, संघनन या फिर परागण। तब आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक नौ का, नौ का सभी लोगों ने उत्तर बताया है कि वो कहलाते हैं परागण। परागण यानी कि जो डी नंबर है वो आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। डी नंबर जिन्होंने भी बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन देखो, सैक है तो सैक लाइकेन क्या है? परजीवी है, अपघटक है, रसायन पोषी है या फिर सहजीवी है? लाइकेन क्या है? लाइकेन के बारे में आपने पढ़ा है जिसे सैक भी कहा जाता है। लाइकेन ना पूछ के आपसे केवल सैक अगर पूछा जाए तो आपको यह भी याद रखनी है, ये क्या है? परजीवी, अपघटक, सहजीवी या फिर रसायन पोषी। तो लाइकेन क्या होता है? मैंने बताया भी है कि वो होता है सहजीवी। सहजीवी यानी कि जो डी नंबर है आपका वो यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर बिल्कुल सही होगा। लाइकेन क्या है? सहजीवी है। लौंग और केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? लौंग और केसर जड़ से, तना से, फल से या फिर फूल से? तो प्रश्न क्रमांक 11 का आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों सी, सी यानी कि फूल से, ठीक है। फूल जिन्होंने भी बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब यहां पर अच्छे से पढ़ना है, घटपर्णी नीपेंथिस, ये आपको याद रख लेना है। ये क्या है? कीट भक्षी पौधा है जिसे घटपर्णी कहा जाता है, नीपेंथिस भी कहा जाता है। पादपों का एक विशिष्ट प्रकार है जो चूहों, मेंढकों, कीड़ों मकोड़ों, है ना, का शिकार करते हैं। इस पादप से एक विशेष गंध निकलती है जो इन जीवों को अपनी ओर जो है आकर्षित करते हैं। हमारे देश में यह पादप पाया जाता है, तो कहां पाया जाता है? मैंने पहले भी बताया है आपको कि जो घटपर्णी होते हैं या फिर नीपेंथिस होते हैं, ये होते हैं कीट भक्षी पौधे। और ये कीट भक्षी जो पौधे होते हैं वो कहां पाए जाते हैं भारत में? वो पाए जाते हैं मेघालय में, और अगर बात करें तो वो ऑस्ट्रेलिया में भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपका जो डी नंबर है वो यहां पर बिल्कुल सही होगा। इन्हें जो कीट भक्षी पौधे हैं वो घटपर्णी भी कहा जाता है और नेपेंथिस भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि निम्न में से बताइए कौन सा कीट भक्षी पौधा है, तब आपको पता होनी चाहिए घटपर्णी और नीपेंथस, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन देखो, किसी जगह के फ्लोरा और फौना सूचित करता है, क्या सूचित करता है? फ्लोरा और फौना पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं को, मछलियों एवं पेड़ पौधों को, पक्षियों एवं पेड़ पौधों को, या फिर जंतुओं एवं मछलियों को। तो फ्लोरा और फौना क्या सूचित करते हैं? प्रश्न क्रमांक है अपना तेरह और उत्तर बताना है कि क्या हो जाएगा। सभी को पता है कि तेरा मेरा का जो चक्कर है बहुत खतरनाक रहता है और किसी जगह के फ्लोरा और फौना जो सूचित करते हैं वो किसको करते हैं? पेड़ पौधे एवं जंतुओं को करते हैं, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो यहां पर ए नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है।
ए नंबर, प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है सभी पौधों द्वारा, सभी हरे पौधों द्वारा, सभी जंतुओं द्वारा या फिर वायरसों द्वारा। किसके द्वारा होता है? सभी लोग बताएंगे। सभी लोगों को बताना है कि प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है तो किसमें होता है। अब यहां पर आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक जो तेरह है और तेरह का प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है तो आपका उत्तर होगा सभी हरे पौधों द्वारा, यानी कि जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, सी नंबर सही है। पृथ्वी का अपमार्जक कौन है? जीवाणु व कवक, पशु, मृदा व जल, पक्षी। कौन होता है पृथ्वी का अपमार्जक? प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर बताना है। ठीक सात बज के तीस मिनट पर आपका वीडियो आएगा बाल विकास का, साढ़े सात बजे आपका बाल विकास का आएगा, आठ बजे आपका एक वीडियो आएगा, विस्तृत अध्ययन हम करेंगे। जो आज हम प्रश्न यहां पर पढ़ रहे हैं उसका विस्तृत अध्ययन करने वाले हैं। तो पृथ्वी का जो अपमार्जक कहा जाता है वो प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ए। ए यानी कि जीवाणु और कवक। ठीक है, कहीं कहीं ये जो जीवाणु होते हैं लाभदायक होते हैं, कहीं कहीं ये भी हानिकारक भी होते हैं, इनसे बीमारियां भी फैलती हैं। तो आपको पता होगा कि हमने पढ़ा है कि जीवाणु से दही जमता है जीवाणुओं के कारण, तो ये कहीं कहीं लाभदायक भी हैं, हानिकारक भी हैं। और जो अपघटक होते हैं, अपमार्जक होते हैं, वो जीवाणु व कवक होते हैं। ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस रंग में सबसे अधिक होती है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ ही लिया गया, तब आपको उत्तर बताना है। जल्दी से सभी लोग बताएंगे। तो प्रश्न क्रमांक सोलह का उत्तर क्या हो जाएगा? सोलह का सभी लोगों ने बताया कि सबसे जो अधिक होता है वो होता है लाल रंग में, और सबसे जो कम होता है वो होता है बैगनी रंग में। ठीक है, बैगनी रंग में याद रख लेना। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, है ना, सभी लोगों को शेयर भी करना है। जस्ट।